नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज आपके बीच में जो Lt Tet provisional answer key आई है दोस्तों, उसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस कुछ एक ऐसे हैं दोस्तों जिनमें आपत्ति दर्ज हो सकती है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख भी रहे होंगे कि हमने एक जो इमेज आपके सामने रखी है कि क्या आपने अपनी जो प्रोविजनल आंसर की है वो चेक की, जो पाँच से ज़्यादा प्रश्नों पर हो सकती है आपत्ति दर्ज। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं दोस्तों जो मैंने पहले ही आपके बीच में रख दी हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन कुछ एक ऐसे हैं जिसमें हम आपत्ति दर्ज कर सकते हैं और उन प्रश्नों के उत्तर जो ऑफिशियल आंसर की आई है दोस्तों उसमें कहीं ना कहीं गलत दिए गए हैं। तो चलिए देखते हैं कौन से वो प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज हो सकती है और कैसे हम आपत्ति को दर्ज कर सकते हैं, ये हम देखेंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर आपको उपयोगी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले देखिए दोस्तों, पहला ही प्रश्न था ये, हालांकि डी सीरीज़ का मेरे पास प्रश्न है। इसमें देखिए मैंने आगे जो डी सीरीज़ की आंसर की है वो भी दे दी है। पहला प्रश्न देख लेती देख लेते हैं कि बादल जो शब्द है देखिए इसका पर्यायवाची पूछा पर्यायवाची नहीं है पूछा गया है। तो देखिए इसका जो पर्यायवाची था है दोस्तों वो है जलद है, तोयद है। जबकि ऑप्शन ए जो हमने पहले बताया था आपको कि इसका राइट आंसर होगा, लेकिन जो आंसर की आई है देखिए उसमें इसका आंसर सी है। हालांकि अश्र जो है वो आंसू है, लेकिन जलज जो है वो क्या होता है, वो कमल को कहा जाता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि बादल जो है वो जलज और अश्र ये दोनों ही सही हो सकते हैं। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये प्रश्न गलत है। अब हम आगे देख लेते हैं दोस्तों कि इसमें जो चैलेंजिंग के लिए हमने देखिए आपने एक तथ्य रखा है यहाँ पर। हालांकि ये वाला प्रश्न आपको किसी भी पुस्तक में मिल जाएगा दोस्तों जब आप बादल का पर्यायवाची ढूंढेंगे। तो कमल का हमने पर्यायवाची यहाँ पर रखा है। देखिए इसमें देखिए कमल के बाद कज लिखा है, पंकज लिखा है, जलज लिखा है। तो तीसरे नंबर पर ही कमल में क्या है, जलज है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो कमल है उसको जलज कहते हैं और जलज यहाँ पर बादल का पर्यायवाची नहीं है। दूसरा अश्र है तो इसको आंसू के नाम से भी जाना जाता है। तो ये दो इसके विकल्प सही थे। हालांकि आंसर की में सी दिया गया है, तो जिसने ए किया है वो भी इसमें चैलेंज कर सकता है, एलिजिबल एक तरीके से चैलेंज करने के लिए। क्लियर है दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए, जो दूसरा प्रश्न है इसमें भी इसका जो आंसर दिया गया है वो ए दिया गया है दोस्तों। हालांकि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। इस प्रश्न का उत्तर दोस्तों इसी क्वेश्चन पेपर में ही छुपा हुआ है, जो आपका फोर्टी सेवन क्वेश्चन है। देखिए कि जो रीतिकाल है उसको श्रृंगार काल नाम किसने दिया है। तो रीतिकाल को जो श्रृंगार काल, वहाँ पर जो श्रृंगार की वर्तनी लिखी है दोस्तों वो ठीक वैसी लिखी है जैसी सी में है, और इसके साथ ही साथ जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ेंगे तो आप कोई भी पुस्तक उठा लीजिए, चाहे ग्रामर की हो चाहे दूसरी हो, वहाँ पर आपको हर जगह श्रृंगार सी ऑप्शन की तरह ही दिखेगा। तो इसके आधार पर आप चैलेंज करने के लिए कोई भी अपना जो एक प्रामाणिक चीज़ उठा सकते हैं, चाहे वो ग्रामर की पुस्तक हो, चाहे आप कोई भी हिंदी साहित्य की पुस्तक ले लो, है ना, श्रृंगारी कवि जितने भी हो वहाँ पर श्रृंगार शब्द का ज़रूर वर्णन होगा, तो आप उसको भी चैलेंज के ज़रिए तौर पर रख सकते हैं, एक प्रूफ के तौर पर। आगे हम देख लेते हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये देखिए जो कमल था उसको क्या कहते हैं, जलज कहते हैं। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या बत्तीस, इसमें लिखा था कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य इतिहास को कितने कालों में विभक्त किया है। तो देखिए आगे इमेज में जो आंसर की डाली है दोस्तों, उसमें प्रश्न संख्या बत्तीस का ऑप्शन जो दिया है वो ए दिया गया है। हालांकि इसका जो सही आंसर होना था वो होना था ऑप्शन बी, जिसका आंसर है चार। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य इतिहास को कितने कालों में विभक्त किया है, ये बहुत बेसिक सी चीज़ है दोस्तों। सबसे पहले हिंदी का जो विद्यार्थी है वो इसी चीज़ को ही पढ़ता है कि चार कालों में उसने हिंदी साहित्य इतिहास को विभक्त किया था। तो कौन कौन से हैं देखिए, यहाँ पर मैंने प्रूफ के तौर पर जो शुक्ल की ही पुस्तक है जो हिंदी साहित्य का इतिहास है वो उन्होंने लिखा था। और इसमें देखिए आदिकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल और आधुनिक काल, तो ये जो चार कालों में इन्होंने विभक्त किया है, ठीक है। तो पहली, पहला ही पेज है ये जो हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की, वहाँ पर इन्होंने साफ शब्दों में कहा है। क्लियर है? तो इस प्रश्न पर भी आप चैलेंज कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या इकतालीस से देखिए, तुलसीदास ने गीतावली में किस भाषा का प्रयोग किया है। तो इस प्रश्न में भी आपत्ति दर्ज हो सकती है। हालांकि जो आंसर की है देखिए उसमें 41 में दिया गया है आपका जो ऑप्शन ए है जो अवधि है, लेकिन इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ब्रज। कि जो गीतावली की भाषा है वो क्या है, ब्रज है। हालांकि तुलसीदास ने अवधि और ब्रज दोनों भाषाओं में रचनाएं रची हैं। इनकी कुछ एक रचनाएं क्या है अवधि भाषा में है, जबकि कुछ रचनाएं इनकी ब्रज भाषा में है। और गीतावली की भाषा भी क्या है, ब्रज भाषा है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पुस्तक से लिया है, इसका प्रश्न पृष्ठ संख्या एक सौ तेरह या उन्नीस, ये एग्जैक्ट नहीं कर पा रहा हूँ मैं। हालांकि जो सरस्वती पांडे वाली बुक है दोस्तों उसमें आपको ये मिल जाएगा। इसके अलावा और भी पुस्तकों में ये चीज़ दे दी दी जाएगी, चाहे आप हिंदी साहित्य का इतिहास नगेंद्र का पढ़ो, चाहे दूसरा शुक्ल का इतिहास पढ़ो, तो आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ें मिल जाएगी। तो यहाँ देखिए साफ शब्दों में इन्होंने लिखा है गोस्वामी तुलसीदास की रचनाओं का संक्षिप्त परिचय निम्न है। और इसमें गीतावली देखिए गीति काव्य है, ये काव्य रूप, इसकी भाषा जो है वो ब्रज भाषा है, ठीक है। वात्सल्य और भक्ति रस इसमें, वात्सल्य भक्ति जो इसमें क्या है प्रमुख रस हैं और कांड इसमें सात हैं। तो ये चीज़ है गीतावली के बारे में, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम दोस्तों कि बिहारी रीतिकाल की किस काव्यधारा के कवि हैं। तो दोस्तों जो बिहारी हैं, देखिए वो रीति सिद्ध कवि माने जाते हैं, जबकि हमारी जो इसमें आंसर की है उसमें दिया गया है कि ये हालाँकि प्रश्न नंबर पैंतालीसवां प्रश्न है जिसमें ये चीज़, ये प्रश्न वर्णित है कि बिहारी रीतिकाल की किस काव्यधारा के कवि हैं। तो बिहारी रीति सिद्ध के कवि हैं, ना कि रीति मुक्त के। तो देखिए पैंतालीस का इन्होंने सी ऑप्शन बताया है, हालाँकि इसका क्या होना था, ऑप्शन ए सही होना था। तो आगे देखिए हमने प्रूफ के तौर पर आपको ये ये पुस्तक है दोस्तों, ये हिंदी साहित्य का सरल इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी उनका है ये, और पृष्ठ संख्या इसमें देखिए फिफ्टी नाइन है। क्लियर है? तो इसमें पहले ही लिख दिया है कि रीति सिद्ध कवि बिहारी, जिनका जन्म 1606 में और मृत्यु सोलह में बताई गई है इसमें। क्लियर है? तो ये है। आगे अब हम देख लेते हैं जो प्रश्न संख्या दोस्तों ये है उनचास, लेकिन आप इसको देख लीजिएगा कि कौन सा है। गणपति चंद्रगुप्त ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? तो देखिए दोस्तों आंसर की में इसका उत्तर जो दिया गया है वो दिया गया है ए, जबकि इसका जो राइट आंसर होना था वो होना था ऑप्शन डी। तो ये भी गलत प्रश्न है दोस्तों, ये उनचासवां प्रश्न है। उनचास का देखिए इसमें क्या दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है, हालाँकि इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी। तो शालिभद्र सूरी को उन्होंने प्रथम कवि माना था और सरप्पा को किसने माना था, राहुल सांकृत्यायन ने। तो इसका देखिए प्रूफ देख लेते हैं। ये हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक है दोस्तों, डॉक्टर नगेंद्र द्वारा जो संपादित है, उसमें देखिए प्रथम कवि, सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा है कि जो प्रथम कवि वाले हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। अब प्रश्न यह उपस्थित होता है कि हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाए। डॉक्टर शिव सिंह सेंगर ने सातवीं शताब्दी में उत्पन्न पुष्य या पुण्य नामक किसी कवि को हिंदी का प्रथम कवि माना है, किंतु इस कवि का उल्लेख मात्र मिलता है, अभी तक उसकी कोई रचना उपलब्ध नहीं हुई है। राहुल जी ने सातवीं शताब्दी ईस्वी के सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि माना है। तो सरप्पा को किसने माना है, राहुल सांकृत्यायन ने। अब दूसरी वाली इमेज में देखिए दोस्तों, जहाँ पर ये डॉक्टर नगेंद्र की ही पुस्तक है, इसका अगला पृष्ठ है ये पृष्ठ संख्या छियालीस। इसमें देखिए कि ये कह रहे हैं डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने इस संदर्भ में अपने हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास में, तो गणपति चंद्रगुप्त का जो इतिहास का नाम है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, उसमें उन्होंने क्या किया है, भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता तो शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। तो ये माना है गणपति चंद्र गुप्त ने शालिभद्र सूरी को। तो इस तरीके से आप इस प्रश्न को भी चैलेंज कर सकते हैं। अगला प्रश्न है यमक अलंकार कौन सा है। तो दोस्तों ये प्रश्न भी इनमें से कोई इसका आंसर बताया गया है, 102 जो प्रश्न संख्या है देखिए इसमें डी ऑप्शन दिया गया है, जबकि इसका जो राइट आंसर होना था ये होना था शब्द अलंकार, क्योंकि शब्द के आधार पर ही उसमें क्या है एक तरीके से परिवर्तन देखने को मिलता है, मतलब जहाँ पर अलग अलग दो शब्द हों।
है ना, एक अलग अलग ना हो लेकिन एक ही शब्द हो, उसके अलग अलग अर्थ हों। तो देखिए ऊपर इस वाली इमेज में आप देख रहे हैं, ये कोई भी आप व्याकरण ले लीजिए या प्रमाणिक जैसी आपको जो पुस्तक लगती है दोस्तों, उससे आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए शब्द अलंकार दिए हैं, शब्द अलंकार के आगे अनुप्रास, छेक अनुप्रास, वृत्त्या, लट अनुप्रास, मतलब पहला अनुप्रास है, दूसरा क्या है, दूसरा आपका यमक है, तीसरा श्लेष है। तो ये शब्द अलंकार के अंतर्गत ही आते हैं। शब्द अलंकार देखिए ऊपर लिखा भी है कि शब्द पर आधारित या आश्रित अलंकार जो होते हैं, क्लियर है। तो यमक में देख लेते हैं कि शब्दों की आवृत्ति जहां एक शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त हो और उसके अर्थ अलग अलग हों तो उसको कहते हैं यमक अलंकार। तो इस प्रश्न पर भी आपत्ति जाहिर की जा सकती है। अगला प्रश्न देखिए, दो टूक कलेजे के करता पछताता, पथ पर आता, पेट पीठ दोनों मिलकर एक चल रहा लखुटिया टेक, इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो दोस्तों ये भिक्षुक कविता है, हालांकि यहाँ प्रमाण किसी कारणवश नहीं दे पा रहा हूँ, परंतु फिर भी जो ये इनकी कविता है दोस्तों, ये हास्य की कविता नहीं है, ये बहुत ही करुण स्वभाव की कविता है, जिसमें एक भिक्षुक, एक भिखारी जो है बेचारा, वो इतना कमज़ोर हो गया कि उसके पेट और पीठ दोनों इकट्ठे हो गए। तो भिक्षुक को देख के हास्य रस की यहाँ पर संभावना बहुत कम है, इसलिए इसका जो ऑप्शन होना चाहिए वो होगा ऑप्शन डी। एक तो 107 का देखिए इसमें क्या दिया गया है, इसमें जो 107 का है वो है ऑप्शन ए, हालांकि ये इसका राइट आंसर नहीं होगा। तो ये कुछ एक प्रश्न थे दोस्तों जिन पर आपत्ति दर्ज हो सकती थी। अब देख लेते हैं कि जो HPPSC है उन्होंने किस तरीके से बोला है कि किस तरीके से आप जो है आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने वो नोटिफिकेशन या जो जब ये आंसर की आई थी प्रोविजनल, उस वक्त ऊपर साफ अधिसूचना लिखा है इसमें कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा आठ विषयों की जो दिए हैं उनकी विभिन्न केंद्रों में किया गया था उसको परीक्षा। उपरोक्त प्रशिक्षित व अप्रशिक्षित अध्यापक पात्रता परीक्षाओं से संबंधित अस्थायी उत्तर कुंजी जो ये है अपलोड कर दी गई है और टेट परीक्षाओं से संबंधित उत्तर कुंजी में दर्ज उत्तरों के संबंध में यदि कोई अभ्यर्थ यदि अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार की आपत्ति हो तो वे अपनी आपत्ति प्रमाणित तथ्यों के सहित दिनांक 16/9/2020 तक अनुभाग अधिकारी पेपर निर्धारण शाखा को fax number zero one eight nine two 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 five four one nine और जो ये नंबर दिए हैं दोस्तों ईमेल के ज़रिए भी आप इसको भेज सकते हैं। तो ये देखिए 16 तारीख तक, 16 सितंबर तक आप जो है अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। प्रमाणित जो तथ्य हैं, है ना, जो भी आपके पास ऑथेंटिक जैसी बुक है उसमें से आप इन प्रश्नों को उत्तर देख लीजिए कि कहाँ ये दिए गए हैं। हालांकि मैंने थोड़े बहुत आपको बता भी दिए हैं कि किन किन पुस्तकों से ये हैं, और आप ईमेल के ज़रिए भी भेज सकते हैं और आप जो है ये फैक्स भी इसको कर सकते हैं। इसके साथ साथ देखिए, अभ्यर्थी अपनी आपत्ति दस्ती तौर पर भी कार्य दिवस में बोर्ड कार्यालय में जमा करवा सकते हैं। तो दस्ती तौर पर का मतलब है कि आप बाय हैंड भी देके जा सकते हैं कि या एक एप्लीकेशन तरीके से, एक तरीके से, फिर उसमें आपने जितने भी जहाँ जहाँ आपको लगता है कि यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर ये दिया गया है जिस बुक का, उसका रेफरेंस आपको देना पड़ेगा कि इस बुक में इसका आंसर है। क्लियर है? तो उस तरीके से आप सोलह तारीख से पहले पहले अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, है ना। ये आगे देखिए कि सोलह के बाद उत्तर कुंजी से संबंधित किसी भी मौखिक या लिखित आपत्ति पर विचार नहीं किया जाएगा। उसके बाद इस पर कोई भी अमल नहीं किया जाएगा। अगर उसके बाद आप जाते हैं, चाहे आप मौखिकी, मौखिक रूप में बोलेंगे या लिख कर बोलेंगे। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें थी दोस्तों जो LT TET हिंदी का हुआ है, उससे संबंधित बहुत सारी उसमें त्रुटियाँ थी। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पाँच या सात क्वेश्चन ऐसे हैं जिन पर आपत्ति दर्ज की जा सकती है। तो बहुत सारे बच्चों के हो सकता है भविष्य का सवाल हो, इन प्रश्नों पर ज़रूर आपत्ति उठानी चाहिए और जो प्रश्न गलत हैं उनके सही उत्तर होने चाहिए और सबको इसका लाभ मिलना चाहिए। तो ये आपके बीच में वीडियो थी दोस्तों, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।